नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। डेट है 19 अगस्त, डिस्कस करेंगे the Hindu newspaper और PIB that is press information bureau का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पीआईबी की बात करें तो देखिए कुछ एग्रीमेंट है जिन्हें कैबिनेट ने अप्रूव किया है, तो भैया पता होना चाहिए, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं। जैसे इंडिया और बांग्लादेश के साथ डिजास्टर मैनेजमेंट, और बात करें दूसरा Indian Council of Medical Research और the Foundation for Innovative New Diagnostic Switzerland के साथ international scientific and technological cooperation. दूसरा एग्रीमेंट देखिए इंडिया और स्विट्जरलैंड के बीच में है एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस रिसर्च के ऊपर। इंडिया और यूएसए की बात करें जियोलॉजी के ऊपर, इनको जो है अप्रूवल मिली है कैबिनेट के द्वारा, ठीक है। और देखिए कैबिनेट ने अप्रूव किया है ratification of Kigali amendment to the Montreal protocol on substances that deplete ozone layer, ठीक है गाइज। आप देखिए जो भी ये इंपॉर्टेंट किगाली अमेंडमेंट हो गया है ना, नगोया प्रोटोकॉल, ये सब है ना, इकतीस मई का वीडियो देख लेना, कोई ऐड नहीं आते, चार से पांच मिनट का वीडियो है, सारी अच्छे से कवर हो जाएंगी सीक्वेंस में, कौन से क्या देश की है, कहां पे क्या हुई, ठीक है, सब कवर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें guys national mission edible oil oil palm, इसके ऊपर तो देखिए new centrally sponsored scheme with special focus on north east region and Andaman Nicobar island. दूसरा देखिए इसका मेनली फोकस होगा इंक्रीज एरिया प्रोडक्टिविटी के ऊपर, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट का। और देखिए price assurance to oil palm farmers. और उसके बाद में देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है ऑयल सीड प्रोडक्शन जो है इंक्रीज हुआ है 275 लाख टन 2014-15 से 365.65 लाख टन 2020-21। तो देखिए थोड़ा ये याद रखना कि 275 टन था 2014-15 में, ठीक है, अभी के लिए 500 500 नहीं हुआ क्योंकि ऐसे ही स्टेटमेंट आते हैं एग्जाम में कि 500 टन हो गया है, लेकिन ये सब गलत है, थोड़ा ही बढ़ा, इतना भी नहीं बढ़ सकता ना एकदम से। नेक्स्ट बात करें गाइज तो देखिए नेक्स्ट है कि 3.70 लाख हेक्टेयर जो है अंडर ऑयल पाम कल्टीवेशन जो एरिया है ना वो आता है, थोड़ा याद रख सकते हैं अगर चाहें तो। नेक्स्ट बात करें plastic waste management amendment rule 2021 के बारे में, तो देखिए इन्हें नोटिफाइड करा गया एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा। और देखिए यहाँ पे ये बात करता है प्रोहिबिट करने का single use plastic items which have low utility by 2022, ठीक है गाइज। और देखिए अभी के लिए जो परमिटेड थिकनेस जो है प्लास्टिक बैग्स की वो 50 माइक्रोन है, 75 माइक्रोन कर देंगे 30 सितंबर 2021 से। और देखिए 120 माइक्रोन ये हो जाएगी 31 दिसंबर 2022 से, ठीक है। आप देखिए जैसे जैसे बैग्स की जो थिकनेस है ना ये बढ़ेगी ना, वैसे वैसे हायर रिसाइकलेबिलिटी होगी, मतलब ये फायदा ही अच्छा होता है एनवायरनमेंट के लिए, ठीक है, तो ये थोड़ा याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो देखिए central pollution control board along with state के जो एजेंसियां हैं जो कंट्रोल करती हैं पॉल्यूशन के ऊपर will monitor the ban, इस बैन को बिल्कुल वो मॉनिटर करेंगे। और जो पेनल्टी होगी इसके तहत कोई भी अगर इनको लागू नहीं करता है, अच्छे से फॉलो नहीं करता है, तो वो होगा अंडर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस ठीक है गाइज। अब देखिए concept of extended producer responsibility, इसका मतलब ये है कि सिर्फ प्रोड्यूसर की ही रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है भैया, जो ये होते हैं ना, जो यूज करते हैं उनकी भी रेस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। और देखिए यहाँ पे प्रोड्यूसर की जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है उसको एक्सटेंड करा गया, इसका मतलब क्या है कि सिर्फ आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी प्रोड्यूस करना ही नहीं है, उसको मॉनिटर भी करना है, ठीक है, कि कैसे क्या उसको फिर दोबारा से यूज किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट बात करें गाइस तो देखिए ये सब क्यों लेके आए हैं हम, तो देखिए सबसे मेन कारण ये है 46 मिलियन के आसपास, 46 मिलियन टन जो है ना प्लास्टिक का जो ये वेस्ट जो है 46 मिलियन के आसपास हर साल हम प्रोड्यूस मतलब हमारा होता है। तो देखिए उसका 43% जो है वो सिंगल यूज होता है, जिसको दोबारा यूज नहीं कर सकते, तो बहुत बड़ा कंसर्न है एक। उसके बाद में देखिए एक मुंबई पुलिस के एक ऑफिसर हैं, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर हैं शायद, तो देखिए वो माउंट किलिमंजारो पे जाके उन्होंने वहाँ पे तिरंगे को लहराया। तो देखिए हमें सारी जो हाईएस्ट पीक्स हैं उनके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए। माउंट जैसे माउंट एवरेस्ट जो है एशिया, एकांकोगुआ के बारे में बात करें साउथ अमेरिका है, और देनाली जो है इसका दूसरा नाम माउंट मैकिनली भी है, ठीक है, याद रखना नॉर्थ अमेरिका है। माउंट विंसन के बारे में बात करें अंटार्कटिका है, माउंट एल्बर्स यूरोप में पड़ता है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट बात करें वानचुआ फेस्टिवल, ये आसाम में मनाया जाता है, ठीक है गाइज। अब देखिए दूसरा आज हम बात करें एनडीबी पीआईबी में न्यूज में था, ठीक है, पहले बात कर चुके हैं। दूसरा बात करें एससीओ के बारे में, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, अच्छे से जीरो से हम पहले बात कर चुके हैं। और देखिए कॉलेजियम ने रिकमेंड किया है 8 जजों को, उनमें से 3 महिलाएं होंगी, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट की जज के लिए। तो देखिए कॉलेजियम के बारे में भी अच्छे से 28 जनवरी का वीडियो देख लेना, कुछ भी नहीं छूटा है गाइज, ठीक है। और इसी के साथ अगर आपका कोई भी सजेशन है, कोई सुझाव है, नो डाउट आप मुझे कमेंट या मेल कर सकते हैं। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.